Hello friends, अज़का इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊँगा कैसे F5 गाड़ी को हम लोग कार्बुरेटर सिस्टम में चेंज करते हैं तो सबसे पहले ये गाड़ी जो है वो गलेमर है यहाप देख सकते हैं यह गारी जो है गलेमर है हम लोगों ने इसमें कार्बूरेटर अल्रेडी इंस्टॉल करके रखा है लेकिन मैं आप लोगों को बताऊंगा जब हमने इस गाड़ी से हम लोगों को कार्बूरेटर में चेंज करने के लिए क्या क्या पार्ट को हटाना पड़ा सबसे पहले आप लोग यहां पर देख सकते हैंACE पर करफूरेटर के जगा में ये थ्रोटल बोडि था ये थ्रोटल बोडि को हम लोग यहां से अटा दिये हैं त egent एक और इस होस पाइप के और इस गाड़ी को कार्बूरेटर सिस्टम में चेंज करने के लिए हम लोगों ने इसका इंजन बनाया है सबसे पहले हम लोगों को इस इंजन को खोलना पड़ा हाफ इंजन को खोलना पड़ा और आप लोगों को पता होगा अगर अगर आप लोगों को नया पिश्टन और न भी सेम काम किया है, इस इंजन को खोला, इस इंजन को अब मैं बताता हूँ कि खोलने का जरूरत के उपड़ा, ताकि हम लोग इस इंजन को खोलने के बाद यह जो यहां पर जो है वो गुना बनवा सके, गुना इसलिए बनवा सके क्योंकि यहां पर देख सकते गुना यहां दूसरे जगह पे था लेकिन हम लोगों ने यहां पे गुना बनवाया ताकि इस फ्लेंज को हम लोग यहां पे इंस्टॉल कर सके इस इंजन में और इस फ्लेंज को इंस्टॉल करने का जरूरत इसलिए है ताकि आप जो हैं इस फ्लेंज के साथ आप इस कार्बूरेटर को होगा यह 200 के आसपास आपको फ्लेंज बिल जाएगा और यह ओस पाइप जो है वो एक डिर्शो के आसपास आज आएगा तो मिला जुला कि आपको 6000 में ज्यादा से ज्यादा 6000 में पूरा कार्बुलेटर सिस्टम आपका चेंज हो जाएगा आपका गारी तो फ्रेंट हम लोग हम लोगों का जो है वो यह केबल जो है वो असपार्क नहीं कर ला था इस गारी में करेंट नहीं आ रहा था इस गारी में लेकिन जब हम लोगों ने यह इंजेक्टर को दुबारा से यहां पर लगा किया और तब हम लोगों ने कीक मारा तब यह गारी से स्पार्क आना चालू हो गया तो आप लोगों को भी यह गलती नहीं करना है तो आप लोगों को आप लोग लोग जब भी ऑप रहाइ शिस्टम से कार्बूरेटर सिस्टम में गाड़ी को चेंज करते हैं तो आपको जो है वो इस इंजेक्टर को खोल के नहीं रखना है क्योंकि अगर आप इस इंजेक्टर को खोल के रख दिजेगा तो आपका जो गाड़ी है वो स्पार्क नहीं करेगा तो इसको इसलिए हम लोगों को दुबारा से इसे लगाना पड़ा और लगाने के बाद इसमें स यह इसमें spark हो रहा हो रहा है करेंगत आदो कि इसम्मीट करिंट अब लोगों को दिखाते हैं कि एल्जेंटर siamo करेंगत करोडले करेंटर हाक आप चेक करते हैं कि के यहां से करेंट बेट नदेगे को देख सकते हैं यहां पे हम लोगों नहीं इंजेक्टर खोल यार, इंजेक्टर खोलने के बाद यहां पे करेंट नहीं आ रहा है, तो आपको भी यह गलती नहीं करना है, आपको इंजेक्टर पूरा वाइरिंग सेट से आपको इंजेक्टर को नहीं खोलना है, अगर पूरा वाइरिंग सेट एंटर्नियले के बाद दगता है यहां पर देख सकते हैं यह जो यह वह फ्यूल इंजेक्टर का के स्कंचन है यह भी चैसे का टैसे रहेगा आपको बसे कोल रहना है और यहां पर भी एँटर्रीले में रहेな का पूरा इंजेक्टर में यह अब इसका अमग्य दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमरे चैनल को सस्क्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर किजेए